Okay then welcome to the next lecture. और आज है हमारा AutoCAD Mechanical 3D modelling lecture number 14। और आज के इस लेक्चर में हम लोग इस शीट को पूरा कवर करने वाले हैं टोटल। सबसे पहले तो हम इस पार्ट को बनाएंगे, फिर इस पार्ट को बनाएंगे, देन इसी तरह से हम टोटल इस शीट को कवर करने वाले हैं। ओके, तो देखिएगा इसमें दो तीन लॉजिक्स हैं जिसको हमें अच्छे से समझना पड़ेगा, है ना, खासकर इस पार्ट में और इस पार्ट के लिए ज़रा सा देखना पड़ेगा हम लोगों को। सो, चलते हैं without wasting any time, let's get started. किसी भी तरह से आप लोगों को दिक्कत आती है देन माइक खोल के आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है। कभी भी आपको हर तरह की आज़ादी दी गई है, तो आप ऐसा मत सोचिए कि सर बार बार क्यों पूछेंगे तो नाराज़ हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। मैं नाराज़ वाराज़ नहीं होता हूँ, ठीक है। हम्म, तो आप बिंदास होके पूछिए, जब भी दिक्कत आती है अपना माइक खोलिए और सवाल पूछिए, मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप करके मैं आपके जवाब दूंगा पहले, ठीक है, बाद में फिर आगे बढ़ेंगे। Okay, so feel free to ask, ठीक। तो चलते हैं, इस पार्ट को हम बनाएंगे। तो इस पार्ट को बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें करना होगा स्टार्ट इस लेफ्ट साइड से, है ना। ये टोटल व्यू हमें पहले बनाना होगा एंड बाद में ये ऊपर का पीछे साइड हम लोग काम करेंगे, ठीक है। सो चलिए, मैंने ऑटोकैड स्टार्ट कर लिया है और मैंने units, limits and zoom all वगैरह सब कुछ सेट कर लिया है, ठीक है। तो बस हमें व्यू बनाने हैं and we are starting from left side. तो यहाँ से आप लेफ्ट में लीजिए और लेफ्ट में जाने के बाद आपको क्या करना है, यू कैन सी हियर. तो आप क्या कर सकते हो, आप देखिए मैं आराम से यहाँ 84 बाय 32 आराम से एक रेक्टेंगल लूँगा, या तो फिर हम सिंपली लाइन लेके भी ये काम कर सकते हैं। यहाँ से मैंने स्टार्ट किया है ऐसा, एंड देन देखिए ये हमारा है 72 एंड ये हमारा 84। देन यहाँ से हमारा है 72 इंटर एंड मैं इसको 84 ले लूँगा, इंटर करूँगा। फिर बाद में हम क्या करते हैं, ये देख लीजिए, ये हमारा 32 का है, आप यहाँ से 32 ले लीजिए, इंटर कर दीजिए। और फिर बाद में देखिएगा सर जी, ये 84 माइनस 28 जो भी रहेगा आप ले सकते हो, बट ऐसा मैं नहीं करूँगा, मैं यहाँ से डायरेक्ट ऑफसेट लूँगा 28 का। इससे होगा ये कि हमें गलती नहीं होगी, ठीक है। आप आ, इस तरह से तो ले लिया है, ई एक्स डबल इंटर कर देता हूँ, मैंने ऐसा लिया, ये देख लो, एंड ट्रिम कर देता हूँ, या तो फिलेट का भी इस्तेमाल कर सकते थे। लाइन ले लेता हूँ मैं यहाँ से यहाँ तक, आई बात समझ में। डी आई फॉर डिस्टेंस करके आप चेक कर लीजिए ज़रा सा कि हमने सही लिया है कि नहीं लिया है।
ये हमने सही लिया है बिल्कुल। अब देखिए यहाँ पे 32 का फिलेट है, आप यहाँ पे फिलेट ले सकते हो। अगर पॉलीलाइन है तो आप इसको एक्सप्लोड भी कर सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरत भी नहीं है। आप F is the shortcut for fillet, R is the shortcut for radius and 32 enter. और यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कीजिए और इसको सेलेक्ट कीजिए, इससे ये हमारा काम हो गया है, ठीक है। बहुत आसान है अगर आप करेंगे तो। और यहाँ से देख लीजिए एक मुझे और सर्किल लेना है, ठीक है। तो ये हमारा देखिए कैसे यहाँ से मैं यहाँ तक, यानी बारह दूना चौबीस का हमें ये लेना पड़ेगा क्योंकि रेडियस बारह है। तो मैं क्या करता हूँ, उप्स, यहाँ 84 है, इधर से देखिए 32 में है, यानी इसका जहाँ पर रेडियस है, है ना, ये देख लो यहाँ पर इसका आया हुआ है। या तो आप चाहें तो यहाँ से एनोटेट में जा सकते हो, नहीं तो हम सेंटर तो आसानी से मिल जाएगा हम लोगों को। अगर मैं यहाँ से सेंटर फाइंड करूँ तो यहाँ तो नहीं मिल रहा आपको, यहाँ पे जाना होगा make all the snaps on, है ना, इससे होगा ये हमें आसानी से सेंटर पॉइंट मिलेगा। नहीं मिल रहा, लगता है ऑन नहीं हुआ, हो गया ना, हाँ ठीक है। मैं सी फोर सर्कल ले लेता हूँ फिर से and find out the C E N for center and here we have center point, आसानी से आ गया। और यहाँ पे हमें नहीं चाहिए एक्चुअली, क्या चाहिए देख लो, इसके सेंटर हमें इधर है, ठीक है, यहाँ पे नहीं चाहिए। मैं इसको क्या करूँगा, रेडियस 12 ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, है ना, बाद में मैं उसको मूव कर दूंगा, नो प्रॉब्लम। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, M is the shortcut for move, और आप चाहें तो इसको पकड़ के यहाँ पे रख दीजिए, इससे होगा ये इसके साथ भी टच हो जाएगा और ये भी काम हमारा हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने इसको ले लिया। आई बात समझ में, it's very simple. तो ये हमारा हो गया है। अब आगे क्या करेंगे हम लोग, देखिए इधर से 32 और इधर से भी 32 है, तो ज़्यादा कुछ मैं नहीं करता, ऑफसेट ले लेता हूँ। हाइट हमने 32 का ले लिया। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, एक्स फॉर एक्सप्लोड करूँगा, ओ फॉर ऑफसेट 32 इंटर, ये हो गया। आप लाइन ले सकते हैं यहाँ से ऐसा, then यहाँ से अगेन ऐसा, ये हो गया। और उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे 16 का फिलेट है, तो आप यहाँ पे F is the shortcut for fillet, R is the shortcut for radius and 16 enter, and then यहाँ से मैं ऐसा एंड then ऐसा कर दीजिए, ठीक है। ये हमारा हो गया है। अब आगे देखते हैं, इसको ले लेता हूँ ऊपर से 8 एंड फिर 16 का लेना है, 8 एंड 16, ओ फॉर ऑफसेट 8 ये लेता हूँ यहाँ से एंड then 16 का। आई बात समझ में, it's very nice. और इसका डेप्थ जो है वो हम बाद में डिसाइड करेंगे, ये हम बाद में करेंगे, ठीक है।
बस इतना ही तो करना था। अब आगे चल के हमें क्या करना है, प्रेस पुल का इस्तेमाल करना है। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, साउथ वेस्ट ले लेता हूँ, क्योंकि मैंने लेफ्ट साइड से बनाया है। तो लेफ्ट साइड से बनाने का मतलब ये हो गया हमारा। और यहाँ से मैं प्रेस पुल लेता हूँ and here we have the closed region. पहले तो हमें क्या करना है, 40 ही लेना है। आप देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक 40 दिया हुआ है, तो हम यहाँ से 40 ले लेंगे। और यहाँ पे लेता हूँ 40 माइनस कितना करना पड़ेगा, 8, यानी 40 माइनस 8 कितना हो गया, 32 का ले लो, नो प्रॉब्लम। फिर आप इसको भी 40 का ही ले लीजिए, इसके बराबर ले लेंगे तो भी चलेगा, दैट्स इट। और आप इसको यू-, स-, ये कर दीजिए, यूनाइट कर दीजिए। फिर बाद में इसकी बारी आती है। अब इसको हम कैसे करेंगे, तो आप क्या कर सकते हैं, ये देखिए ये हमारा टोटल 56 है, 56 प्लस ये 24 है, और ये तो हमारा सिर्फ और सिर्फ कितना है, 40 है। तो और भी 16 हमें इसको बढ़ाना होगा। यानी आप अगर चाहें तो इस पोर्शन को बढ़ा सकते हैं 16 में। मतलब मुझे तो लगता है कि ये देख लीजिए ये टोटल बढ़ा हुआ है ना, तो हमें क्या करना होगा, आप इ-, इ-, क्या कीजिए, यहाँ से पकड़ के ऐसा कुछ ले लीजिए, ठीक है। एंड बाद में जाके हमें क्या करना है, इसको लेना है 16 में एक्स्ट्रा, ओके। और मैं क्या करूँगा, इसको तो टोटल में 24 ले लेता हूँ एंड सेलेक्ट किया मैंने एम फोर मूव और यहाँ से पकड़ के मैंने इसके एंड पॉइंट पे रख दिया। हियर वी हैव, देख लीजिए। तो इस तरह से इसका डिज़ाइन कुछ आने वाला है, है ना। और पीछे साइड का कुछ नहीं दिखाया है तो हमें वैसा ही लेना होगा, okay. And that's the way of creating this model, है ना। और पीछे साइड यहाँ पे उतना ही दिखना चाहिए, ये देखो ऐसा आएगा, है ना, बाकी का कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो चलते हैं, अब इसको यूनाइट कर देंगे। ये इसको मैंने यूनाइट कर दिया और मैं क्या करूँगा, इसको बाजू में ले लेता हूँ ज़रा सा, ठीक है। तो इससे होगा ये कि आप इसको डिलीट कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। ये हमारा हो गया है। अब बाकी का काम क्या है, आप शेडेड रख सकते हैं, रियलिस्टिक रख सकते हैं, तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कैसा चाहिए सो, ठीक है। Here we have now press U C S double enter, है ना, आप ऐसे भी कर सकते हैं, देख लो, ठीक। आ, मेरे ख्याल से हमने ज़रा सी मिस्टेक कर दी है। ये देखो टोटल 56 का है और अगर मैं डी आई फॉर डिस्टेंस लेता हूँ तो यहाँ से यहाँ तक कितना हमारा है, 32 है, मीन्स गड़बड़ आ गई ना। और कितना बढ़ाऊँ मैं, है ना। तो मुझे लगता है कि और इसको हमें क्या करना होगा, बढ़ाना पड़ेगा। यानी इसका मैं मिड पॉइंट से, ये रहा मिड पॉइंट, इसको मैं यहाँ तक ले लेता हूँ, ठीक है। और मैं इसको क्या करूँगा, 24 में लूँगा एंड then इसको पकड़ के जाके आप क्या कीजिए, इसके बराबर कर दीजिए, तब जा कर के हमारा काम हुआ 56 में। D I for distance and then यहाँ से पकड़ के आप 56 का ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम। और ये जो पोर्शन है उसको आप यहाँ से प्रेस पुल कर दीजिए तो आपका काम परफेक्ट हो जाएगा। देखिए डायमेंशंस वगैरह अच्छे से नहीं देखेंगे तो ऐसा ही होगा, फिर आप देख सकते हैं ये परफेक्ट आ गया हमारा। नाउ दिस इज गुड. तो डायमेंशन चेक करके बनाइएगा अच्छे से। और ये रहा हमारा साउथ ईस्ट एंड हम चाहें तो इसको रोटेट कर सकते हैं यहाँ से थ्री डी रोटेट। और मैंने क्या किया है, कैसा ले लिया मैंने, वन सेकेंड अंडू करता हूँ मैं इसको। हाँ, अब मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं थ्री डी में रोटेट करूँगा। ऐसा करके मैं रोटेट करता हूँ, पहले तो ऐसा ले लेता हूँ, यहाँ से मैंने ऐसा लिया लाइक दिस, ठीक है। तो ये देखिए हमारा आ चुका है। हर एक का डायमेंशन आप एक बार चेक करके देख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। हम देखिए यहाँ पे क्या है, इसका टोटल हमारा 40 है माइनस ट्वेंटी एट, बचा कितना 12 बाई ट्वेंटी फोर का हमें एक चैम्फर चाहिए। तो आप यहाँ से सॉलिड में चले जाइए और ये रहेगा हमारा चैम्फर और ये रहेगा डिस्टेंस, यानी मैं लेता हूँ 12 इंटर एंड 24 इंटर। तो इस तरह से आप इसको ऐसे कर सकते हैं, enter enter and that's it. ये हमारा कंप्लीट हुआ, ठीक। किसी तरह का कोई परेशानी नहीं ना, ओके। अब देखेंगे अगला पार्ट। अब अगले पार्ट में ज़रा सा हमें ध्यान से देखना है, क्या देखना है कि देखिए इसका डिज़ाइन सबसे पहले ये सिलेंड्रिकल पोर्शन कहाँ पर रखा गया है और इसके हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल डायमेंशंस क्या-क्या हैं। तो आप यहाँ पर गौर कीजिएगा, 60 का है और दोनों सर्कल यानी सी टू सी डिस्टेंस जो है सेंटर टू सेंटर भी 60 का दिया हुआ है, ठीक है। और मैं क्या करता हूँ, गौर से देखिएगा, मैं क्या करता हूँ 60 बाय 90 का मैं एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ, बाद में देखेंगे क्या है सो, ठीक। 60 बाय 90 का मैं एक रेक्टेंगल ले लूँगा क्योंकि दोनों का डिस्टेंस हमारे पास सेम सेम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ मैं करता हूँ लेफ्ट साइड से फिर से लिया मैंने, R E C is the shortcut for rectangle ले सकते हैं, और यहाँ से मैं 60 टैब 90 इंटर कर देता हूँ। ठीक, सी फॉर सर्कल लेता हूँ, यहाँ से स्टार्ट किया एक लाइन, सर, सॉरी सर्कल लेना, और इसका जो रेडियस दिया हुआ है 18 का है, दोनों का रेडियस जो है 18 18 का दिया हुआ है, और अंदर का जो डायमीटर है वो 18 है, यानी रेडियस इज 18 है ना, और अंदर का डायमीटर 18, डी फॉर डायमीटर 18 कर देता हूँ। एंड सेम मैं इसको मिरर कर लेता हूँ, M I is the shortcut for mirror, यहाँ से ऐसा कर लो, ये काम हो गया हमारा। अब बाकी का आगे यहाँ से यहाँ तक टच करने वाला हूँ और उसके बाद 12 का मैं ऑफसेट लेने वाला हूँ, यानी क्वाड्रेंट टू क्वाड्रेंट टच करना है हमें, इस क्वाड्रेंट से लेकर के इस क्वाड्रेंट तक। एंड बाकी का हमें ट्रिम कर देना है, इसकी ज़रूरत हमें नहीं है, इसकी भी ज़रूरत हमें नहीं है। ई फॉर इरेज कर दो, ओ फॉर ऑफसेट 12 लो इंटर करो, और यहाँ से मैंने इसको ऐसे लिया, ठीक है। टी आर डबल स्पेस, मैं इसको हटा देता हूँ, इसको हटा देता हूँ, फिर इसको हटा देता हूँ और इसको हटा देता हूँ, और यहाँ से मैंने इसको ट्रिम कर दिया। तो ये हमारा आ गया है। अब आगे देखते हैं आगे क्या है। सो यहाँ पर थोड़ा फिलेट दिया गया है, फिलेट तो ऐसे स्पेसिफाई नहीं किया है, है ना। फिर मैं क्या करता हूँ, इसके ऊपर से भी क्वाड्रेंट टू क्वाड्रेंट ले लेता हूँ। ओके, यहाँ पर भी 3 या 5 का ले सकते हैं, क्योंकि दिया तो नहीं है हमारे पास, है ना, दिया नहीं है ना, तो आप 3 का ले लो या तो 5 का ले लो। F for fillet, R is the shortcut for radius and 5 का ले लेता हूँ, M is the shortcut for multiple, and then select it, then select it, then select it and select it. इस तरह से मैंने इसको कर दिया है, ठीक है। बिल्कुल आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। डायमेंशन को अगर आप अच्छे से रीड कर पाए, शेप को रीड कर पाए, तो हमारा काम बिल्कुल भी आसान हो जाता है। अब ज़रा इसकी मैं बात कर लूँ, यहाँ से ऊपर जाना है 25 में और इधर से लेना है ऑफसेट 22 में, ठीक है, 25 22। ये देखिएगा हम लोग क्या करते हैं, ऑफसेट 25 नीचे से ऊपर की तरफ लेना है, तो फिलहाल तो मैं इसको एक्सप्लोड कर देता हूँ। ओ फॉर ऑफसेट 25 ये लिया, और इधर से कितना लेना है 22, ठीक, और ये मैं करता हूँ 9, okay, then C for circle ये लेता हूँ यहां से, and the radius is, radius हमारा कितना है 8 का है, तो आप यहां से 8 ले सकते हो, एंड देन यहां से भी आप 8 ले सकते हो। लाइन ले लो, यहां से यहां लीजिए, फिर यहां से यहां लीजिए, और इसको मैं इरेज करता हूं, इसको भी मैं इरेज करता हूं, टी आर डबल स्पेस।
ओके, सेव कर सकते हैं हम लोग, no problem. Three D, three D ten कर देता हूं मैं यहां से। बाकी का काम हम लोग बाद में करेंगे, नो प्रॉब्लम, नहीं तो अभी कर लेते हैं। बारह पच्चीस बारह का ऑफसेट ले लेता हूं, बारह का नीचे, देन यहाँ से ट्वेंटी फाइव, देन अगेन हमें ट्वेल्व का ले लेना है और ये हमारा पूरी तरह से प्रोफाइल बन चुका है। फिर इस रिब की हम बात करेंगे, ट्वेल्व की है, तो यहाँ से मैं एक ट्वेल्व का ऑफसेट ले लेता हूँ इस तरह से। आई बात समझ में? ठीक है, मैं बना के दिखाता हूं। ये ले लिया, साउथ वेस्ट में जाऊंगा एंड चलते हैं, काम करेंगे। अब देखते हैं कितना है। सो मैं इसको बिल्कुल भी कुछ नहीं करने वाला हूं, सिर्फ ट्वेल्व लेने वाला हूं, है ना। और इसका कितना है टोटल थर्टी सिक्स लेना है। मैं यहाँ से प्रेस पुल लूंगा, ये लिया मैंने थर्टी सिक्स, ये लेता हूं ट्वेल्व, है ना। और क्या है, इन सब को जो है, यानी मैं इसको भी ले लेता हूं थर्टी सिक्स के आसपास, और इसको भी लिया थर्टी सिक्स, और ये भी लेता हूं और ये भी ले लिया, ठीक है। बाद में देखेंगे क्या करना है सो। और फिर इसको कितना लेना है ट्वेल्व, इसको भी लेना है ट्वेल्व, इसको भी लेना है ट्वेल्व, एंड देन इसको भी लेना है ट्वेल्व। अब पीछे साइड कितना कितना लेना है, now I am going to delete this line, है ना, एंड देन प्रेस पुल, और यहां से हमें पीछे साइड कितना लेना है, बारह हो गया, और ये टोटल पच्चीस है, यानी तेरह का हमें पीछे साइड में लेना है, थर्टीन का ले लेता हूं। आप क्या कर सकते हैं, ये तो डिवाइडेड है ना, मैं यूनियन कर देता हूं ताकि हमारा काम ज़रा सा आसान हो जाए। मैं यूनियन कर लेता हूं ताकि हम आसानी से झटके झटके में काम कर सके। थर्टीन एंड ये भी हम थर्टीन का ले लेते हैं। आई बात समझ में? दिस इज द वे। तो इसका काम तो फिनिश हुआ। अब जाके एक और चीज़ है, रिब हमें बनानी है, तो आप इस पॉइंट को लीजिए और यहां से पकड़ के यहां पे जाइए, ओके, एंड देन यहां से आपको प्रेस पुल लेना है, यहां पे सेलेक्ट कीजिए, इधर जाइए, क्लिक कर दीजिए, और इस तरह से ये पार्ट हमारा बन के हो गया तैयार। सेलेक्ट करेंगे एंड देन यहां से आप यहां रख दीजिए and then delete the two Ds. आई बात समझ में? सेव कर लो। ये हमारा हुआ दूसरा part. U C S double space कर दीजिए और यहां से मैं ले लेता हूं साउथ ईस्ट। आपकी मर्जी है, आप इसको रोटेट करके देख सकते हैं, यहां से आप रोटेट करके देख सकते हैं, और यहां से आप इसको इधर भी रख दीजिए। आई बात समझ में? सेव कर लेता हूं।
क्या है, देखने में लगता है बाबा कहाँ से शुरुआत करें, है ना, लेकिन एक बार आपने शुरुआत किया, एक बार में दिक्कत आएगी, दो बार में दिक्कत आएगी, है ना, तो आप करते रहेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी, छोड़ देंगे तो लाइफ टाइम दिक्कत रहेगी, ठीक है। अब चलते हैं 29 वाले ऑब्जेक्ट पे। तो ये थोड़ा सा अलाइन इस तरह से है क्योंकि इमेज बैठ नहीं रहा था इसलिए मैंने इसको अलाइन करके सेट किया है। राइट क्लिक करके क्लॉकवाइज कर देता हूँ मैं। अगर इस तरह से भी दिक्कत आ रही है तो फिर से मैं रोटेट एंटी क्लॉकवाइज बस इतने ऐसा ही लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैं इस साइड से बना लूँगा इसको। फिर भी दिक्कत आती है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो मैं लेफ्ट साइड से ही लूँगा इसको। 125 बाई 16 का है, लेफ्ट साइड से लेना है, है ना, 125 बाई 16 ये लिया मैंने लेफ्ट साइड, और ये लेता हूँ रेक्टेंगल 125, 125 टैब 16 इंटर, और मैं इसको सेलेक्ट करके एक्स फॉर एक्सप्लोड कर दूंगा। ये हमारा पहला काम हुआ। दूसरा ये है नीचे से लेकर इसके सर्कल सेंटर तक हमारा 110 दिया हुआ है, नीचे से है, तो मैं क्या करता हूँ इसको सेलेक्ट कीजिए, ऑफसेट लीजिए 110, ये रहा, C for circle, and then ये देखिए हमारा रेडियस जो है 18 का है, होल का डायमीटर जो है वो 12 का है, और बॉसेज का जो है, है ना, वो हमारा 28 का है, ठीक है। तो वो मैं तीन तरह से लेता हूं, जैसे कि 12 डायमीटर, 28 डायमीटर और 36 डायमीटर। डी फॉर डायमीटर 12 इंटर, फिर D for diameter 28 enter, and then one more D for diameter यानी 36 इंटर। इस तरह से हमने इसको ले लिया है। अब बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे 32 का है, इधर भी 32 का ही होगा, तो आप यहाँ से ऑफसेट लीजिए 32 इंटर, सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट कीजिए, लाइन ले लिया और जाके यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये ई फॉर इरेज कर दो, ये हमारा हो गया। ई फॉर इरेज कर दो, टी आर डबल स्पेस, आप इसको डिलीट कर दीजिए। बाद में हमें क्या करना है, यहाँ पे फिलेट लेना है, पर फिलेट का रेडियस नहीं दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, आ, हम लोग क्या करते हैं, 3 का फिलेट ले लेते हैं, ठीक है, या तो 5 का भी ले सकते हो। F for fillet, R for radius, 5 ले लिया, टी फॉर ट्रिम करके आप इसको नो ट्रिम कर दीजिए, एंड देन हमने यहाँ से ऐसा, एंड देन यहाँ से फिर से ऐसा, एंड एक्स्ट्रा है आप उसको डिलीट कर दीजिए, एंड दैट्स इट, ठीक। ये हमारे हो गए फ्रंट व्यू का। ये भी ले लेता हूं मैं रिब का। यहां से देखिए 63 इसकी टोटल हाइट है, 63 इंटर, ये हो गया। एंड देन सेंटर से ले लेता हूं एक, और ये है हमारा 12 का, तो 6 इधर 6 इधर, 6 6 का। डिलीट कर दूंगा और टी आर फोर ट्रिम कर दो। इस तरह से मैंने ले लिया। बाकी का क्या है मैं इसको बाद में करूंगा, ठीक है। तो अभी इतना ही लेने के बाद हमें क्या करना है, साउथ वेस्ट में जाना है और साउथ वेस्ट में जाने के बाद हमें प्रेस पुल का इस्तेमाल करना है। ये कितना है टोटल, 56 का है, मैं 56 ले लेता हूं। इसको भी मैं 56 का ही ले लूंगा, बाद में कटिंग करना है तो कर दूंगा। फिर देखिए ये दोनों साइड है हमारा, ठीक है। ये 16 का पहले तो मैं रिब ले लेता हूं, बाद में देखेंगे इसका क्या करना है। सो 16 तो ले लिया, अब जाके यहां पर भी 16 का ही ले लो। एंड then ये बॉसिंग कितना है, 3, ठीक है, तो उधर भी 3 है और इधर भी 3 है। तो आप क्या कर सकते हैं, इधर से 3 ले लो एंड इसको सेलेक्ट करो, इधर से 3 ले लो, और इस तरह से ये आ गया हमारा। अब आप इसको क्या कीजिए, यूनाइट कीजिए, solid union select enter and then line, और यहां से आप क्या कर सकते हैं, ये लिया एंड then press pull करके आप इसका मटेरियल रिमूव कर सकते हैं। Okay, and now see we are going to create this one. यहां से 28, इधर से 18, आप यहां पे एजेस को कॉपी कर सकते हो, इधर से 18, इधर से अ, 28 का है ना, यस 28 है बीचों बीच में, और ये हमारा 18 का है। समझिए ज़रा सा, मैं you C S double space कर दूंगा और ये है हमारा कॉपी एज एंड इसको सेलेक्ट करूंगा, इंटर करूंगा, यहां से मैंने 28 का लिया और ये लेता हूं, फिर मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, इंटर करूंगा, इधर से 18 लिया, ठीक। अब मैं सर्कल लेता हूं, दो दो सर्कल ले लो, नो प्रॉब्लम, नहीं तो आप एक ही लीजिए। इसका जो डायमीटर है देख लीजिए, ये कितना है, 25 डायमीटर है, और इसका जो होल है वो 10 है, यानी डी फोर डायमीटर 25। अब यहां से आपको क्या करना है, then select this, this line, delete, this line delete. अब मैं यहां से क्या करता हूं, आ, इस सर्कल को मैं कॉपी मिरर कर लेता हूं, या तो कॉपी कर लो, नो प्रॉब्लम। ये देखिए कितना डिस्टेंस में है, तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस नहीं दिया हुआ है, तो 125 में से 36 गया, बचा कितना, अरे यार ये तो टेंशन ही हो गया फिर। तो मिरर कर लेते हैं, सबसे आसान तरीका है। सेलेक्ट करेंगे, M I is the shortcut for mirror, यहां से ऐसे कर लो, दिक्कत नहीं। फिर आप जाएंगे ऊपर, 3 का ले लेते हैं, और इधर भी लिया, ये भी 3 का लिया, C for circle and then diameter is 10। तो आप यहां से क्या कर सकते हैं, ये लो डी फोर डायमीटर 10 इंटर।
Okay, and then press pull. Okay, this is done. और उसके बाद देख लीजिएगा यहाँ से 10 है, यहाँ से 10 है, यहाँ से 3 है, तो आप क्या कर सकते हो, बस नो प्रॉब्लम, आप इस लाइन को सेलेक्ट कीजिए, जरा सा मूव कर लीजिए, ये 10 हो जाएगा। एंड then इसको पकड़ेंगे, कॉपी एज, सेलेक्ट करो, इंटर करो, यहाँ से भी 10 ले लो। और फिर से मैं कॉपी करता हूँ, इस एज को सेलेक्ट करता हूँ, इंटर करता हूँ, यहाँ से ऊपर 3, and then press pull like this, that's it. इतना ही तो था इसमें करना, ठीक है। तो देखने में लगता है बाबा क्या करूँ क्या नहीं करूँ, बट ये आसान है, ठीक है। और अगर इसमें फिलेट वगैरह डालना होगा तो आप तीन तीन का फिलेट डाल सकते हैं। जहां पर इम्बॉसिंग वगैरह लिया गया है उसमें आप इम्बॉसिंग को, यानी जो बॉसेस दिए गए हैं उसमें तीन तीन का फिलेट डाल सकते हैं। यहां से मैं ले लेता हूं radius and this is fillet, enter, ये लिया, ये लिया, एंड दैट्स इट। आप सेव कर दीजिए, तो ये हो गया परफेक्ट काम हमारा, बिल्कुल देख लो। तो क्या लगता है लोग ऑटोकैड को बच्चों वाला समझते हैं, है ना, तो बेसिक सॉफ्टवेयर नहीं है, आप जितना ज़्यादा बढ़ेंगे उतना कम है, ठीक है। ओके ओके, देन ये हमारा आज का तीसरा पार्ट कंप्लीट हो गया है, ठीक है। किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। ये रहा हमारा आज का थर्ड पार्ट और ये बिल्कुल भी आसान था। ओके, कंट्रोल एस प्रेस कर दीजिए, नो प्रॉब्लम। चलते हैं अगले पार्ट की तरफ। ये बिल्कुल भी बच्चों वाला है। देन यहाँ से 2 मिनट में मैं बना देता हूँ इसको। टॉप से ले लूँगा, इसका डायमीटर है 25, इसका डायमीटर है 16, ठीक है। टॉप से लूँगा मैं, ये ले लिया मैंने टॉप से, C for circle, centre, D for diameter 25। Then फिर से ले लेता हूँ centre, circle, D for diameter 16। Okay, ये रहा हमारा। फिर सेंटर से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस है 90। मैं क्या करता हूँ, एक सर्कल ले लेता हूँ, यहाँ से मैंने लिया 90 का डिस्टेंस, या तो फिर मैं डायरेक्ट लाइन ही ले लेता हूँ ना, यहाँ से 90 का ले लेता हूँ, ठीक है। नाउ, टोटल सेंटर से यहाँ तक है 90 का, और ये कितना है देख लीजिएगा ज़रा सा, ये 32, ये 8 हो गया कितना 40, और ये कितना हो गया 48।
ठीक है, 48 का है, तो 48 का मतलब 24 24 लेना है हम लोगों को, ऐसा 24 और ऐसा 24। मुझे लगता है ये गलत दिया हुआ है जी, I am sorry, ये 56 का है, मैंने 25 ले लिया है। डबल क्लिक करूँगा और ये हमारा डायमीटर जो है 56 का है, लाइक दिस, ठीक है, I am sorry. तो इस तरह से हम कर सकते हैं। और टी आर डबल स्पेस, इसको हटा देता हूँ और इसको हटा देता हूँ। अब इसका डायमीटर कितना है, तो यहाँ पे 32 का दिख रहा है, ये जो है वो 6 का सौ कट है, ये 32 का है। तो मैं इसको डबल क्लिक करूँगा, डबल क्लिक कीजिए, यहाँ से 16 नहीं 32 चाहिए, तो आप 32 कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लाइन ले लेता हूँ मैं, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक ले लीजिए, ओके, बस इतना ही लेना है। एक सेंटर से और भी इधर से लाइन ले लेता हूँ, ओ फॉर ऑफसेट, 3 ऊपर 3 नीचे, और इस तरह से मैंने इसको ले लिया। And then we are going to delete this, T R double space, ये हटा दो, ये भी हटा दो, और यहाँ से ये भी हटा दो, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से साउथ ईस्ट में ले लेना है या तो साउथ वेस्ट में भी ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। एंड then हम इसको करेंगे प्रेस पुल। कितना लेना है, you can see here 56 का है हाइट, टोटल मैं 56 ले लेता हूँ। और इसको कितना लेना है आप देख लीजिए, ये हमारा है 24, ये रहा हमारा 24, ठीक। अब क्या बात करेंगे, ये देखिए 32 है, 32 मतलब 16 का, सी फोर सर्कल, ये रहा सेंटर, डी फोर डायमीटर, 32 ले लो। और यहाँ से मैं प्रेस पुल करूँगा। और कितना लेना है अंदर की तरफ, अंदर की तरफ लेना है हमें 40, 40 लेना है। ओके, फाइनली डन। एंड यहाँ से solid union, select enter and then that's it. इस तरह से डिलीट कर दिया मैंने, ठीक है। सेव कर देता हूँ। ये रहा हमारा टोटल पार्ट, ठीक है। चौथा पार्ट हो गया है। Let's look this fifth part for this lecture. इसको कहाँ से शुरुआत करें कि हमारा काम आसान हो जाए? बिल्कुल आसान है, आप राइट साइड से स्टार्ट कर सकते हैं। ये होने के बाद फिर आप टॉप से स्टार्ट कर सकते हैं, दोनों ही तरफ से अच्छा है, नो प्रॉब्लम। इसकी टोटल डिस्टेंस ज़रा गौर कीजिएगा, ये हमारा 50 का है, ये हमारा 16 का है और हाइट हमारा 50 का है। चलिए राइट साइड से ले लेता हूँ, पहले लाइन लेता हूँ मैं यहाँ से, इधर से लिया मैंने 50, ये लेता हूँ डेढ़ सौ, वन फिफ्टी, ये लेता हूँ 16। आई बात समझ में? अब देखिए यहाँ से हमें लेना है सर्कल, ओके, डायमीटर कितना 50 का, तो नो प्रॉब्लम, सी फोर सर्कल, और यहाँ से आपको 2 पॉइंट ले लेना है। यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ये रहा 50, enter and then line, and यहाँ से सेलेक्ट करके ये लिया मैंने, ठीक है। अगेन सी फोर सर्कल कर देता हूँ और इस सेंटर से ले लूँगा। और कितना लेना है, ये हमारा 25 का है, तो आप 25 ले सकते हो, डी फोर डायमीटर करके 25 ले लीजिए।
इस तरह से हमारा काम हुआ कंप्लीट और आधा ही हुआ है, अभी काम बाकी है उसमें। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, इसको प्रेस पुल करता हूँ और ये 16 का मैंने ले लिया है। और देखते हैं इसका टोटल कितना है, 25 का है, तो आप यहाँ से 25 कर सकते हो, 25। ये हमारा काम हुआ पूरा। आई बात समझ में? अब इसको टॉप से ले लेंगे, ठीक है। टॉप में बिल्कुल भी काम हमारा आसान हो जाएगा। ज़रा सा इसको मूव करके आप थोड़ा नीचे ले लीजिए, है ना, और आप चाहें तो इसको अपने हिसाब से ओरिएंट कर सकते हैं, ठीक। ये देख लो, नो प्रॉब्लम। अगर आप ऐसे भी लेना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, आप इसको बाजू में रख दीजिए, नो प्रॉब्लम। लाइन ले लेता हूं मैं यहाँ से, देख लो कितना है, ये टोटल 70 का है जी, तो मैं यहाँ से ही लेता हूँ, उतना कैलकुलेट कौन करने जाएगा, तो 70 ले लेता हूँ डायरेक्ट। इधर कितना जाना है, इधर जाना है 75 का, ठीक है। इधर मैं ले लिया 75 एंड then यहाँ से आपको ऐसा लेना है आगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये 36 लेना है और 32 लेना है, तो मैं ऑफसेट कर लेता हूँ 36, ये लिया और ये रहेगा 32, 32। फिर क्या करना है, यहाँ से देखिए 28 का है, मैं इधर से करता हूँ 28। सी फोर सर्कल लीजिए इसके यहाँ पे, और क्या करना है हम लोगों को, यू कैन सी 32 है ना, 32 ले लेना है, डायमीटर 32 और यहाँ से 32, ठीक। फिर आपको लाइन लेनी है इधर से क्वाड्रेंट टू क्वाड्रेंट, ये ले लिया मैंने, इसको सेलेक्ट और इसको भी सेलेक्ट, डिलीट कर देता हूँ, ट्रिम कर देता हूँ। अगर नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, थोड़ा सा देख लेना चाहिए एक बार और, और यहाँ से आप एक बार और चेक कर लीजिए जेड एक्सिस ऊपर करके, इससे आपका काम आसान हो जाएगा। ज़रा इसको देख लेते हैं, 16 डायमीटर है, तो आप क्या कर लीजिए, ये 32 में से गया 16, बचा 16, तो 8 का मैं ऑफसेट ले सकता हूँ। जे फोर ज्वाइन कर देता हूँ पहले, और ओ फोर ऑफसेट 8 लिया, ये देखो, ठीक है, दैट्स इट. ये लेता हूँ प्रेस पुल, प्रेस पुल करने के बाद ये लिया मैंने, कितना लेना है, यू कैन सी है 16 प्लस 3 दैट इज 19, आप 19 ले सकते हैं, एंड दिस इज 16, ये हमारा हुआ। एंड देन यहां से सॉलिड यूनियन कर दीजिए ऐसा, कंट्रोल एस। कितनी आराम से हमने बना लिया इसको, ठीक है। कई लोग फंस के रह जाते, कहाँ से शुरू करें, कौन सा पहले बनाएं, कौन सा नहीं बनाएं। तो ये रहा हमारा पांचवा पार्ट। अब ज़रा इसको देखिए, ये भी बिल्कुल आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ हाँ हाँ, देखिए तो कैसे लेना है, राइट साइड से लूँगा 62 बाय 34 का, ठीक है, राइट साइड से लेना है।
और ये लेंगे R E C for rectangle. कितना है हमारा डायमेंशन? 62 प्लस 34, 62 टैब 34। ये हमारा पहला काम हो गया। नाउ इसको आप एक्सप्लोड कर दीजिए ताकि हमें ऑफसेट वगैरह करने में दिक्कत ना हो। फिर यहाँ पे 19 का एक रेडियस है, मैं ले लेता हूँ। यहाँ से मैंने लिया 19 का radius, T R double space हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ से 6 लेना है, हर तरफ जो है 6 6 का है यहाँ से टोटल, बराबर ना। अंदर से भी, अंदर से कितना लेना है जी, हम्म, हमें कितना करना है ये देखना पड़ेगा। 19 दूना अड़तीस, अड़तीस और 6 हो गया चौवालीस, चौवालीस और 6 हो गया 50, बचा कितना 12। तो 6 6 का हर तरफ है ऑफसेट। ओ फॉर ऑफसेट करता हूँ, 6 6 का मैं ऑफसेट लेता हूँ, इधर हो गया 6, इधर 6, इधर 6, T R double space. Now trim them all, yes. And यहाँ से हमें करना है साउथ ईस्ट, बिकॉज मैंने राइट साइड से काम करना स्टार्ट किया है। सो नथिंग टू वरी, मैं इसको टोटल के टोटल ले लेता हूँ। कितना लेना है? 75 का लेना है, तो आप 75 ले सकते हैं टोटल। और फिर इसको कितना लेना है? ओनली 6, तो दिख नहीं रहा है, नो प्रॉब्लम, मैं नीचे से थोड़ा सा घुमा के दे देता हूँ 6। आई बात समझ में? और एक और कॉपी कर लेना है इसका, सेलेक्ट करेंगे थ्री डी सॉलिड, यहाँ से मैंने कॉपी लिया और इस जगह से उठाना है हमें और जाके यहाँ पे रखना है, गड़बड़ मत कीजिएगा, ये देख लीजिए। फाइन। तो देखने में लगता है किधर से शुरू करें, लेकिन ये आसान होता है, ठीक है। ये हमारे रहे आज के टोटल 6 पार्ट। आई होप ये 6 पार्ट आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, और नहीं तो आप अपनी माइक खोल के अभी 2 मिनट में हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और जो यूट्यूब में देख रहे हैं वो अपना क्वेश्चन कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, ओके। और अगर आपने पिछला लेक्चर्स नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देखिए, क्योंकि उसमें मैंने सारे कमांड्स कवर किए हैं और बहुत सारे ट्यूटोरियल्स भी लिए हुए हैं, ठीक है, ओके। चलते हैं, ज़रा सा मैं सब में मटेरियल अप्लाई कर देता हूँ, इसको ज़रा सा मैं रोटेट कर लेता हूँ यहाँ से जेड एक्सिस में। ये हो गया, ये सही है, ये भी हमारा सही है और ये भी हमारा सही है ओरिएंटेशन। इसको रोटेट करना होगा, फिर इसको आप बाद में ऐसा कर सकते हैं। एंड ये तो हमारा ऑलरेडी ठीक ठाक ही है, ठीक है। Press control S to save all this three D parts. And मैं यहाँ से पकड़ के इधर कर देता हूँ। Let's apply some materials. M A T is the shortcut for material browser. आप मेटेलिक पेंट डाल सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगता है डालिए। कलर्स वगैरह डालना है तो भी आप डाल सकते हैं। यहाँ से आप खोलिए इसको और खोलिए इसको। फ्लोरिंग वगैरह ये सब तो, हम्म, सिविल वालों के लिए होता है। पेंट में भी जा सकते हो, प्लास्टिक में भी जा सकते हो, मेटल में भी जाना है तो आप मेटल में भी जा सकते हो। हियर वी हैव मेटल्स, ठीक है। एल्युमिनियम डार्क, आप जो चाहें ले लीजिए, ये देख लीजिए। फिर यहाँ से ब्रास वगैरह लेना है ले लीजिए, ब्रॉन्ज लेना है ब्रॉन्ज ले लीजिए, एंड ब्लू कलर में कुछ तो लेना है तो ले लीजिए। एंड यहाँ से that's it and that's it. छः के छः हमने ले लिए हैं। This are very simple to apply materials. Okay, finally done. Metallic paint वगैरह लेना है तो आप मेटेलिक पेंट में जा सकते हो और अपने पसंद का जो चाहिए आप ले लीजिए, कोई नहीं रोकने वाला है। जस्ट अप्लाई कीजिए, ये देख लीजिए आगे हमारा। यहाँ से आप चाहते हो तो इसको इस कलर में भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। और नहीं तो मैं इसको ऐसा ले लेता हूँ, डार्क दिख रहा है तो, है ना, या तो यहाँ, यहाँ से आप इसको ऐसे ले सकते हो, यहाँ से आप ऐसा दूसरा कलर ले लो यहाँ से। Just drag and drop, nothing to worry, ठीक है। ये हमारा हो चुका है। अभी मैं क्या करता हूँ, आपको जाता हूँ विजुअलाइजेशन में, और ये हमारा है सन स्टेटस ले सकते हो और यहाँ से एडजस्ट एक्सपोजर कर दो। कल पिछले लेक्चर में मैंने बताया था, ये देख लो कितना आप आराम से इसकी ब्राइटनेस वगैरह थोड़ा कंट्रोल कर सकते हैं। वाइटनेस वगैरह थोड़ा कम रखेंगे, आपकी मर्जी, देख लो यहाँ से कैसा चाहते हो, यू कैन सी। बैलेंस रख दीजिए, फाइन, ठीक। क्लोज कर लेता हूँ। इसमें से दोनों का मटेरियल सेम सेम आ रहा है, then what to do here. आप अगर यहाँ से चाहें तो फुल शेडो कर सकते हो <laughs> हमें उसकी ज़रूरत तो नहीं है भाई, शेडो वेडो की तो हमें ज़रूरत नहीं है, है ना, क्यों लेना है इसमें, नो शेडोज कर देंगे, ठीक। यहाँ से रियलिस्टिक अगर नहीं चाहिए, शेडेड लेना चाहते हो तो शेडेड ही रख लो, नो प्रॉब्लम, सेव कर दो, ठीक। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। और यहाँ से अगर मैं चाहता हूँ ऑर्बिट करना तो आप ऑर्बिट करके भी देख सकते हो, चारों तरफ से ऑर्बिट कर दिया है हमने, है ना, इस तरह से है।
ओके, और अगर कंटिन्यूअस ऑर्बिट करना है तो ये हमारा कंटिन्यूअस ऑर्बिट है, एक बार घुमा के आप छोड़ दीजिए, लगेगा ऐसा कि स्पेस में ये उड़ रहा है, स्पेस में। <laughs> ठीक है, आई होप ये छः के छः पार्ट आपको क्लियर हुए होंगे। किसी तरह से दिक्कत है तो पूछिए। Bye bye, take care, thank you for this session, thank you for joining digital CAD.